Hello everyone, welcome back to information host. आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे आप मल्टीपल राउटर कैसे कनेक्ट कर सकते हैं एक नेटवर्क पर। यहाँ आप जितना चाहें राउटर आपके ज़रूरत के हिसाब से कनेक्ट कर सकते हैं इस सेटअप को फॉलो करके। मान लो कि एग्जाम्पल आपका जो प्राइमरी राउटर है वो ग्राउंड फ्लोर पर है और आप चाहते हैं कि फर्स्ट फ्लोर, सेकेंड या फिर थर्ड फ्लोर पर भी राउटर कनेक्ट करके वहाँ इंटरनेट एक्सेस करना, तो आप lan cable के थ्रू बड़े आसानी से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, यहाँ मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप कैसे मल्टीपल राउटर कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ हमारे पास चार राउटर हैं, एक हमारा प्राइमरी राउटर है और तीन हमारे पास जो हमारा second and third and fourth router होगा। जो हम कॉन्फ़िगरेशन करेंगे सीरियल कॉन्फ़िगरेशन होगा, यानी कि हमारे मेन राउटर से सेकेंड राउटर, फिर सेकेंड से third and third to fourth router. Okay, इस तरीके का हम कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। तो चलें बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि यहाँ आपको राउटर और मोबाइल और लैपटॉप से जुड़े हुए सारे इन्फॉर्मेशन मिलते रहेंगे। तो मैं आपको ले चलता हूँ लैपटॉप के स्क्रीन पर और वहाँ ये सेटअप हम देखते हैं। तो फ्रेंड यहाँ हमारे पास है तीन राउटर और ये जो केबल आप देख रहे हैं ये हमारे मेन राउटर से हमने कनेक्ट करके लेके आया है, जो कि दूसरे रूम पर हमारा मेन राउटर है। ओके, तो हमारा जो सिंपली सेटअप होगा ये है हमारा सेकेंडरी राउटर, ये थर्ड राउटर और ये फोर्थ राउटर। ओके, जो ये जो केबल है हमारे मेन राउटर से आया है, इसको हम क्या करेंगे, हमारा जो सेकेंडरी राउटर है इसके वैन पोर्ट से कनेक्ट करेंगे, ठीक है ना। वैन पोर्ट से कनेक्ट करने के बाद जब हम थर्ड राउटर कनेक्ट करेंगे, क्या करेंगे हम, हमारा जो सेकेंडरी राउटर है उसके लैन पोर्ट से एक केबल लेंगे, हमारे थर्ड राउटर के वैन पोर्ट पर कनेक्ट करेंगे। जब हम फोर्थ राउटर कनेक्ट करेंगे तो हमारा जो थर्ड राउटर है इसके लैन पोर्ट से एक केबल लेंगे, हमारे फोर्थ राउटर के वैन पोर्ट पर हम कनेक्ट करेंगे। ओके, आप ये देख सकते हैं वैन पोर्ट पर ये कनेक्टेड है। इस टाइप का हमारा जो सेटअप होगा, इसके लैन से इसका वैन और इसके लैन से इसका वैन, ठीक है ना। तो अभी हम क्या करेंगे, ये जो हमारा मेन राउटर का केबल है इसको हमारे सेकेंडरी राउटर के वैन पोर्ट पर हम यहाँ पे कनेक्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड अभी हम इस राउटर को as a secondary router connect करने वाले हैं। ये जो मेन केबल हमारे मेन राउटर से आया है इसको हम इसके वैन पोर्ट पर कनेक्ट कर लिए हैं, ठीक है ना। तो सिंपली इसे अभी हम कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। ये जो केबल है हम यहाँ से निकाल लेते हैं, इसे हम अभी कॉन्फ़िगरेशन कर लेते हैं लैपटॉप से कनेक्ट करके। तो चलिए लैपटॉप के स्क्रीन पे चलते हैं।
तो फ्रेंड हम यहाँ पे आ गए हैं लैपटॉप के स्क्रीन पर। तो सिंपली किसी भी राउटर का अगर आप आईपी एड्रेस जानना चाहते हैं कि राउटर का आईपी एड्रेस क्या है, तो यहाँ आपको जो इंटरनेट का आइकन दिख रहा है यहाँ आपको राइट क्लिक करना है और इस पर आपको क्लिक करना है। ओके, उसके बाद आपके पास एक विंडो ओपन होगा और यहाँ आपको भी जो प्रॉपर्टीज है यहाँ प्रॉपर्टीज पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके राउटर का जो भी आईपी एड्रेस रहेगा आपको यहाँ पे शो करेगा। ओके, ये है हमारे राउटर का आईपी एड्रेस। तो सिंपली क्या करेंगे, इसे हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे और पेस्ट कर लेंगे, ठीक है ना। आप मैनुअली राइट भी कर सकते हैं, नो इशू।
तो हम यहाँ पे राउटर का जो आईपी एड्रेस है उसे यहाँ पेस्ट कर लेते हैं, ओके, और एंटर कर लेते हैं। हमारा जो राउटर का यहाँ वेब पेज है ये ओपन हो चुका है। तो सिंपली यहाँ पे हमारा एडमिन पासवर्ड दे देंगे। पासवर्ड आपको यहाँ पर देने के बाद एंटर कर देना है। आपके राउटर का जो वेब पेज है आ जाएगा और उसके बाद आपको जाना है सेटिंग पर, मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद यहाँ आपको जाना है सेटिंग पर, ओके। सेटिंग पे जाने के बाद आपको नेटवर्क पर जाना है। आपको चेक करना है कि आपका जो प्राइमरी राउटर है उसका आईपी एड्रेस कहीं इससे मिलता जुलता तो नहीं है, ठीक है। अगर मिलता जुलता होगा आईपी एड्रेस इसके जैसा सेम आईपी एड्रेस आप जिस राउटर से कनेक्ट करना चाहते हैं आपके प्राइमरी राउटर, उसका अगर यहाँ आईपी एड्रेस सेम है लैन का तो आपको चेंज करना है। हमारा जो मेन राउटर है उसका आईपी एड्रेस 2.2 है तो ये अलग है, तो इसे चेंज करने की हमें कोई ज़रूरत नहीं है। तो सिंपली इसे मैं ऐसे ही यहाँ पे रहना देता हूँ, ओके। तो क्या करेंगे, फिर से हम यहाँ पे सेटिंग में जाएंगे, इंटरनेट पर यहाँ पे क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं हमारा internet connection triple P O E पे सेट है। तो यहाँ हमको कनेक्ट करना है, क्लिक करना है। उसके बाद डायनामिक डीएचसीपी आपको यहाँ पे चूज करना है, ओके। ऐसे चूज करेंगे, उसके बाद यहाँ सेव एंड सेटिंग पर आपको क्लिक करना है। ये ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लेगा आपके प्राइमरी राउटर के डीएचसीपी रेंज। तो ये थोड़ा से प्रोसेसिंग होने के बाद आपका जो राउटर है वो कम्प्लीटली सेटअप हो जाएगा, ओके। तो ये जो सेकेंडरी राउटर है ये कॉन्फ़िगरेशन हो चुका है। मैं आपको होम पे यहाँ क्लिक कर देता हूँ और दिखाता हूँ कनेक्शन हमारा हुआ है कि नहीं। अब ये देख सकते हैं इंटरनेट कनेक्टेड, ओके। इंटरनेट यहाँ पे कनेक्टेड है। इससे पहले आपने देखा होगा हमारा जो इंटरनेट था वो डिस्कनेक्ट था, अभी यहाँ पे कनेक्टेड हो चुका है, ब्लू टिक यहाँ आपको नजर आ रहा है, ओके। तो सिंपली हमारा जो सेकेंडरी राउटर है ये कॉन्फ़िगरेशन हो चुका है। अभी हम चलेंगे हमारे थर्ड राउटर को कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, ओके।
तो फ्रेंड हमारा जो सेकेंडरी राउटर था वो कॉन्फ़िगरेशन हो चुका है। तो सिंपली ये केबल हम यहाँ से निकाल लेंगे और हमारा जो थर्ड राउटर होगा उसके लैन पोर्ट से, सॉरी उसके वैन पोर्ट से हम यहाँ पे कनेक्ट कर लेंगे, ओके। तो सिंपली मैं यहाँ पे इसके वैन पोर्ट पर कनेक्ट कर लिया हूँ। ये राउटर जो है इस पर अभी हम इंटरनेट एक्सेस कर पा रहे हैं, ठीक है ना। तो अब ये क्या करेंगे, हमारा जो थर्ड राउटर है इसे हम कनेक्ट करेंगे। तो सिंपली क्या करेंगे, ये जो केबल है हमने फोर्थ राउटर पे कनेक्ट किया था, इसे मैं यहाँ से टेक आउट कर लेता हूँ और लैपटॉप से यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ। अभी हम हमारे इस राउटर को कॉन्फ़िगरेशन करेंगे ताकि हमारा ये राउटर से ये राउटर चले, ओके। तो मैं आपको ले चलता हूँ लैपटॉप के स्क्रीन पर और देखते हैं इस राउटर का कॉन्फ़िगरेशन।
तो फ्रेंड हम यहाँ पे फिर से आ गए हैं लैपटॉप के स्क्रीन पर और हमारे थर्ड राउटर का जो आईपी एड्रेस है हम यहाँ पे टाइप कर लेंगे, ओके, और एंटर कर लेंगे, ठीक है। यहाँ हम दे देंगे यूजर नेम पासवर्ड हमारे थर्ड राउटर का और एंटर पर क्लिक कर देंगे, ओके। और उसके बाद यहाँ एडवांस पर आपको जाना है।
एडवांस में जाने के बाद यहाँ जो आईपी सेटिंग दिख रहा है यहाँ आपको जाना है। ओके, और लैन इंटरफेस पर आपको जाना है। यहाँ आपको देखना है कि आपका जो थर्ड राउटर है उसका आईपी एड्रेस कहीं आपके सेकेंडरी राउटर से मिलता तो नहीं है, या फिर आपके फर्स्ट राउटर से तो मिलता नहीं है। हर राउटर का आईपी एड्रेस जो है अलग होना चाहिए। ओके, जितने भी सीरीज भाई आप राउटर कनेक्ट करेंगे, चाहे 10, चाहे 5, चाहे 12, जितने भी राउटर आप कनेक्ट कर रहे हैं, हर राउटर का जो आईपी एड्रेस है वो अलग होना चाहिए। ओके, ये तो ये जो आईपी एड्रेस है ये हमारे सेकेंड और फर्स्ट राउटर से भी डिफरेंट है, तो हमें चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है ना। तो सिंपली अब हम जाएंगे वैन इंटरफेस पर। यहाँ जो वैन एक्सेस टाइप है यहाँ हमें क्लिक करना है और यहाँ डीएचसीपी क्लाइंट को आपको यहाँ पे क्लिक करना है। आपका जो राउटर है हो सकता है कि वहाँ डायनामिक हो या फिर डीएचसीपी क्लाइंट लिखा हो, ठीक है ना। तो अगर वहाँ डायनामिक नहीं होगा तो आपको डीएचसीपी क्लाइंट पर क्लिक करना है और यहाँ अप्लाई चेंजेस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपका राउटर यहाँ 20 सेकेंड्स का टाइम लेगा, हो सकता है कि आपका राउटर 25 भी ले, यहाँ कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप आपके थर्ड राउटर पर भी इंटरनेट एक्सेस कर सकते हैं।
तो फ्रेंड हमारा जो थर्ड राउटर था ये भी कनेक्ट हो चुका है। तो सिंपली हम क्या करेंगे, हमारा ये जो केबल है इसे यहाँ से निकाल देंगे। हमारा जो फोर्थ राउटर कनेक्ट होगा उसके यहाँ पे वैन पोर्ट से कनेक्ट कर लेंगे। ओके, कनेक्ट करने के बाद अभी जो हमारा फोर्थ राउटर है इसे हम कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। तो सिंपली इसका जो लैन पोर्ट है इससे एक lan cable हम कनेक्ट करेंगे हमारे लैपटॉप से, फिर इस राउटर का हम कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। तो एक lan cable मैं यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ और लैपटॉप से कनेक्ट करता हूँ दूसरा एंड।
तो फ्रेंड हम यहाँ पे फिर से आ गए हैं लैपटॉप के स्क्रीन पर। तो सिंपली यहाँ हमारा जो थर्ड राउटर का आईपी एड्रेस है वो यहाँ पर हम दे देंगे और एंटर पर क्लिक कर देंगे। ओके, हमारा जो थर्ड राउटर है यहाँ पे ओपन हो चुका है, लेकिन हमारा जो थर्ड राउटर का आईपी एड्रेस है ये हमारा सेकेंडरी राउटर से मिलता है। आप ये देख सकते हैं। ओके, सेकेंडरी राउटर का जो हमारा आईपी एड्रेस था ये भी सेम था 192.168.0.1। ये विंडो पे मैं आपको ले चलता हूँ, हमारा जो सेकेंडरी राउटर वहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं ये हमारा सेकेंडरी राउटर का आईपी एड्रेस भी सेम है। ओके, तो सिंपली इसे हमें चेंज करना है ये आईपी एड्रेस, क्योंकि सेम नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ हम पासवर्ड दे देंगे। पासवर्ड आपको टाइप करने के बाद एंटर करना है और फिर यहाँ आपको एडवांस का ऑप्शन चूज करना है और यहाँ आपको जाना है आईपी सेटिंग पर। ओके, आईपी सेटिंग पर जाने के बाद आपको लैन इंटरफेस यहाँ फिर से चूज करना है। जो आईपी एड्रेस है यहाँ आपको चेंज करना होगा। ओके, यहाँ आप सिंपली 2 रख लेते हैं, जो कि हमारे बाकी हर राउटर से आईपी डिफरेंट होने वाला है। ओके, उसके बाद अप्लाई चेंजेस पर हम यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद ये जो राउटर है इसका जो आईपी एड्रेस है ये चेंज हो जाएगा। फिर से मैं आपको लॉगिन करके दिखाऊंगा। ओके, तो अभी जो आईपी हमने चेंज किया था वो आईपी एड्रेस को हम यहाँ पे टाइप कर लेंगे। टाइप करने के बाद एंटर कर लेंगे। ये देख सकते हैं हमारा जो वेब पेज है फिर से ओपन हो चुका है। तो यहाँ हम यूजर नेम पासवर्ड दे देंगे। ओके, और एंटर कर लेंगे। एंटर करने के बाद फिर से आपको जाना है एडवांस पर और सेम सेटअप आपको फॉलो करना है। ओके, यहाँ आईपी सेटिंग पर जाना है, वैन इंटरफेस पर आपको जाना है, वैन एक्सेस टाइप पर यहाँ पर ट्रिपल पी ओ ई होगा और यहाँ क्लिक करना है, डीएचसीपी क्लाइंट पर आपको क्लिक करना है और फिर यहाँ नीचे आपको आना है, अप्लाई चेंजेस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। ओके, क्लिक करने के बाद आपका जो राउटर है यहाँ कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा, आप ये देख सकते हैं आप। तो फ्रेंड हमारा जो फोर्थ राउटर था उस पर भी इंटरनेट आप ये देख सकते हैं यहाँ पे एक्सेस हो रहा है। तो मैं यहाँ यूट्यूब भी आपको रन करके दिखा देता हूँ। ओके, यहाँ आप देख सकते हैं इंटरनेट हमारे जो लैपटॉप पे एक्सेस हो रहा है। तो आप इसी तरीके का जितने भी चाहें राउटर आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड इसी तरीके का सेटअप फॉलो करके आप जितना भी चाहें राउटर कनेक्ट कर सकते हैं। आप ये देख सकते हैं जो connection setup है हमारा ये है।
तो फ्रेंड हमने यहाँ तीन राउटर को कॉन्फ़िगरेशन किया है और अब इन तीन राउटर पर हम इंटरनेट एक्सेस कर पाएंगे। तो आपको भी जितने राउटर चाहिए इस सेटअप को फॉलो करके आप उतने राउटर कनेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड आशा करता हूँ ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलेंगे ऐसे ही और एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।